बात करेंगे हरियाणा की ऐसी राजनीति की जो कि सिर्फ हरियाणा में ही खेली गई है। हरियाणा में वंचितों के आरक्षण का उपवर्गीकरण कर भाजपा ने जहां वंचित हितैषी होने का बड़ा उदाहरण पेश किया है, वहीं राज्य सरकारों के सामने इसे लागू करने का दबाव भी काफी ज्यादा बढ़ा दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के दायित्व और ग्रहण समारोह के दिन चंडीगढ़ में राजग शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की बैठक में स्पष्ट तौर पर यह कहा था कि राज्यों को एक दूसरे के यहाँ लागू योजनाओं और कार्यक्रमों साथ ही नीतियों का अध्ययन कर उन्हें लागू करने की पहल करनी चाहिए। इसे लागू करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बन गया है। बैठक के तुरंत बाद हरियाणा सरकार ने वंचित कल्याण या जो फैसला लिया है उसका पूरे देश में बड़ा संदेश दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की इस ऑब्जर्वेशन को लागू करने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बन चुका है। ये लागू किया गया है कोटे में कोटा, इसका प्रावधान किया गया है पिछड़े और वंचित वर्गों के लिए। राज्य में वंचितों की आबादी 22% के आसपास है। इस आबादी को अपनी तरफ मोड़ने के लिए विधानसभा चुनाव में भाजपा और कांग्रेस के बीच जबरदस्त खींचातान चली। कांग्रेस और भाजपा ने एक दूसरे पर संविधान तथा आरक्षण व्यवस्था को खत्म करने के आरोप तक लगाए, लेकिन जिस तरह वंचितों ने चुनाव में भाजपा के प्रति अपना लगाव दिखाया है, उससे दो कदम आगे बढ़ते हुए भाजपा सरकार ने भी आरक्षण का उपवर्गीकरण लागू कर वंचितों में शामिल अति वंचित जातियों के लोगों को आगे बढ़ने के अवसर प्रदान कर दिए हैं। भाजपा सरकार के दूसरे कार्यकाल में हरियाणा अनुसूचित जाति आयोग ने अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण को विभाजित करने की रिपोर्ट तैयार की थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन के बाद अब तीसरे कार्यकाल में स्वीकृति प्रदान की गई है। आयोग के रिपोर्ट के मुताबिक वंचित अनुसूचित जातियों का राज्य की सरकारी सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, जबकि अन्य अनुसूचित जातियों का उनकी जनसंख्या के अनुपात की तुलना में अधिक प्रतिनिधित्व है। इस आसमा, असमानता को तोड़ने की आवश्यकता समझते हुए आ, समान अवसरों को सुनिश्चित करने और सार्वजनिक रोजगार में पर्याप्त प्रतिनिधित्व देने हेतु राज्य सरकार द्वारा उपवर्गीकरण किया जा रहा है। भाजपा ने विधानसभा चुनाव से ठीक पहले राज्य में योजनाबद्ध तरीके से वंचित सम्मेलनों का आयोजन किया था, जिसकी शुरुआत कुरुक्षेत्र से हुई थी और इस सम्मेलन के संयोजक भाजपा के वंचित नेता सुदेश कटारिया रहे थे, जबकि केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर के साथ तीन केंद्रीय मंत्री इसमें शामिल हुए। सुदेश कटारिया ने राज्य के सभी वंचित बहुल इलाकों में समन यहाँ पर सम्मेलन करने का सिलसिला आरंभ किया, जो कि जारी है और ये करेगी आरक्षण के उपवर्गीकरण की व्यवस्था। उपवर्गीकृत आरक्षण के प्रयोजन के लिए हरियाणा में अनुसूचित जातियां दो श्रेणियों में होगी। पहली अनुसूचित जातियां और दूसरी वंचित अनुसूचित जातियां यानी कि डीएससी। सरकारी सेवाओं में सीधी भर्ती में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित 20 प्रतिशत कोटे में से आधा यानी 10 प्रतिशत कोटा वंचित अनुसूचित जातियों के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित करेगा। यदि वंचित अनुसूचित जातियों के उपयुक्त उम्मीदवार उपलब्ध नहीं होते हैं तो ही अन्य अनुसूचित जातियों के उम्मीदवारों को शेष रिक्त पदों पर भी नियुक्ति के लिए विचार किया जाएगा। इसी प्रकार यदि अन्य अनुसूचित जातियों के उपयुक्त उम्मीदवार उपलब्ध नहीं है तो ही वंचित अनुसूचित जातियों के उम्मीदवारों को शेष रिक्त पदों पर भी नियुक्त के नियुक्ति के लिए विचार किया जा सकेगा। सरकारी नौकरियों की भर्ती से वंचित अनुसूचित जातियों और अन्य अनुसूचित जनजातियों के उम्मीदवारों को अंतर वरिष्ठता वर्ग की भर्ती एजेंसी द्वारा तैयार की गई कॉमन मेरिट लिस्ट के भी अनुसार उनकी नियुक्ति होगी। साथ ही एससी एसटी में क्रीमी लेयर की पहचान के लिए नीति बनाई जाएगी। कोटे के अंदर कोटा के फॉर्मूले पर क्यों आगे बढ़ रही है बीजेपी, ये भी जान लेते हैं। अगले साल बिहार जैसे राज्य में विधानसभा चुनाव होने हैं, जहां पर आरक्षण जो सेंटिमेंट है उससे जुड़ा मुद्दा काफी ज्यादा उभरेगा। इसके पीछे राज जो है जातीय राजनीति और जातीय आधार ही वजह कहीं ना कहीं माने जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं। लेकिन बिहार के चुनाव से करीब एक साल पहले सहयोगी यहाँ पर विरोध के बावजूद भी बीजेपी से सब कोटा के फॉर्मूले पर आगे बढ़ने के संकेत दिए गए हैं, तो इसके पीछे भी पार्टी की अपनी रणनीति है। इसे चार पॉइंट्स में समझा जा सकता है। बीजेपी की एक रणनीति कुछ मुद्दों पर जनता का जो मिजाज है वो भांपने के लिए चुनावी टेस्ट की भी रही है। साथ ही जातिगत जनगणना के मुद्दे पर जब कांग्रेस अधिक आक्रामक थी, तब भी मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत कई राज्यों में चुनाव में बीजेपी ने इससे दूरी बनाए रखी थी और इसे भी बीजेपी की इस मुद्दे के चुनावी असर का अंदाजा जो है वो लगाने की रणनीति से जोड़कर देखा गया।
साथ ही चुनावी नतीजे बीजेपी के पक्ष में आए और पार्टी उसे रणनीति के साथ लोकसभा चुनाव में भी उतरी है। हालांकि लोकसभा चुनाव में इसे यूपी जैसे राज्य में नुकसान उठाना पड़ा, जब झारखंड और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के साथ ही यूपी बिहार समेत दर्जन भर राज्य के सैंतालीस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं। हरियाणा में बीजेपी की सरकार ने सब कैटेगरी पर इन चुनावों को मौसम में कदम जो है वो बढ़ा दिए हैं, तो इसके पीछे भी यही रणनीति बताई जा रही है। फिलहाल देखना होगा कि जमीनी स्तर पर ये कैसे खरा उतरेगा।